दसवी के बाद क्या करें अक्सर विद्यार्थेयों के मन में यह क्यूशन आता है जब वो बोर्ड का एक्जामिनेशन पास कर लेते हैं तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि दसवी के बाद आप क्या करें जो आपके लिए बहतर होगा ठीक है देखिए अगर हम जनून बात करें दसवी के बाद आप इंटरमीडियेट करसकते हैं इंटरमीडियेट में आपके पास तीन सेक्टर है यानि तीन संकाइए हैं फेकल्टी की बात करें तो पहला आता है आपका science, commerce और art. ठीक है, आप ये तीनों कर सकते हैं. या नहीं, तो आप यदि डिप्लोमा कॉर्स करना चाहते हैं तो उसमें polytechnic या फिर आप IDI कर सकते हैं. ठीक है, यानि कि science लेने के बाद क्या फाइदा हो सकता है, commerce लेने के बाद क्या फाइदा हो सकता है, arts लेने के बाद क्या फायदा हो सकता है निया फैले बात करते हैं क्वाथ का चाहें तो नब में आप की आँप संधियां तो नते कि क्यों चुनना पसंद करेंगे घ्रियां कॉछ से न पसंद करते हैं क्योंकि हमारे मन में यह भावना बैठ जाती है कि आर्ट्स विसे वह बच्चे लेते हैं जो पढ़ने में काफी कमज़र होते हैं और इसका कोई असकोप नहीं होता है लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दू आर्ट्स काफी महतुपुर्ण सब्जक्ट है क्योंकि आप से काफी बरे मात्रा में प्रशन पूछे जाते हैं तो यह सब्जक्ट उन सभी विद्यारतियों के लिए काफी महतुपुर्ण होगा जो प्रसासनिक सेवा में जाना प्रसंद करते हैं जैसे आइस बनना चाहते हैं वीडियो सीडिपीयो सीओ या विविन परकार के जो प्र बारा कम जाएगा लेकिन मेरे दोस्त मैं बता दो वैल्यों इससे नहीं घटती है वैल्यों घटेगी तब जब आप अपनी पसंद का सब्जक्ट छोड़ करके दूसरे सेक्टर में जाएंगे और दूसरे सेक्टर में जाएंगे तो आपको मन नहीं लागेगा और वो चीज आप अच्छे से कंप्लीट नहीं कर पाओगे तो इसलिए जो पेपर आपका स्ट्रोंग है जिस सेक्टर में आपके जाने का मन है उस सेक्टर में जाएंगे दुनिया क्या कहती है इसका परवाह मत केजे क्योंकि दुनिया ऐसी है कि आप अच्छा करो तो भी टांग हीजए ठीक है तो आर्ट से सब्जेक्ट की बात करें तो आर्ट में आपको कौन-कौन से विश्या लेने होगे ठीक है तो यह आप पूराने समय के बारे में जनकाने मिलती है जैसे हमारी भारत्य संस्क्रिति कैसी थी या विकास कैसे हुए हमारा क्या संघर्स करना परा आदी मानव या फिर और अनेक्स अभेताएं तथा भारत के इस्थिति सुतंतरता संग्राम इत्यादी इन सभी के बारे में जनकारी मिलती है दूसरा सब्जक्ट आता है भोगोल यह जोग्रफी जो है काफी इंट्रेस्टिक सब्जक्ट है क्योंकि इस संब्च आपका आता है पॉलेटी कल साइंस यानि की राजनेती के विद्ञान यह हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है पॉलेटी कल साइंस क्योंकि यह पॉलेटीकल सेन्स लेतі हैं तो पालटीकल साइनस में हम हमें संभीधान के हर एक अनुछेद भाग और अनुसुचि के जानकारी मिलती है जिसे भारत के स्थिती के बारे में जानकारी में ustam जानकारी में आपको पॉलिटीकल साइंस से हैं तो ये तीन प्रेबर आपको कमसे लेने चाहिए intermediate मेरे ख्याल से यदि आप civil services की त्यारी करना चाहते हैं तो क्योंकि इन स्टीन सेक्टर से आपके एक्जाम्नियों से मैक्सिमम कुशन भरभर के कुशन पुछे जाते हैं उसके बाद आप ले सकते हैं economics economics में क्या होता है तो इस subject में आपको भारत के economy goods and service cell से संबंधित मुद्रा व्यवसाई और उद्दोग के संगठन रीतियों के सिधान्त की जानकड़ी दी जाती है ठीक है पाच्वा सब्जक्ट मनुविग्यान यानिकि psychology इस subject में आपको मनुश्री के दिमाग और उनके behavior के बारे में अच्छे से जानकड़े दी जाती है कि आप किसी भी व्यक्ति के विवन पहलों को देखते हो उनके बारे में जान सके है ठीक है छटा विसाई करूप में आप ले सकते हैं English English देखिए यह भी है काफी महतपुर्ण सब्जक्ट क्योंकि आप क इंग्लिस भासा आती है तो अगर नहीं आती है तो यह विसा आपको लेना चाहिए और सेखना चाहिए इंग्लिस में मैंली जो हता है वह ग्रैमर पर फूकस के जाता है और इस पोकेन या फिर लेट्रेचर की भी जानकड़ी दे जाती है अब अगर आब बात करें तो साइवी से हैं जिसके अंतरगत हमें सुसाइटी से संबंधी थी यानि समध सेवा के बारे में पढ़ाया जाता है और नौवा सब्जक्ट क्या हो जागा दर्संद सास्तर यानि फिलोसोफी इस सब्जक्ट के अंतरगत हमें इंसन के बारे में बताया जाता है कि लोग क्या स सुझते हैं कैसे stress free रह सकते हैं कैसे खुश रह सकते हैं यह हमारे दिन चलिया के बारे में जनकारी मिलती हैं तो यह रही आर्ट्स की बात कि आप आर्ट्स paper में कौन-कौन से subject को choose कर सकते हैं और आपको क्यूं लेना चाहिए मैं एक बार रिकॉल कर देता हूँ मैट्रिक के बाद यदि आप आर्ट्स पेपर लेना चाहते हैं तो लेजिए खारा पेपर नहीं है काफी बढ़िया पेपर है यह ठीक है और अगर आप इस पेपर को अच्छे से कंप्लेट कर लेते हैं तो जितने विसेविल सर्व स्ट्वान से माक्सिमों कोश्टन रहते हैं अब बात कर लेते हैं हम दस्वीं के बाद अगर कमर्स लेना चाहें तो फिर क्यों लेना चाहेंगे इसको ठीक है तो देखे, सभी विसाय का अलग-अलग महत्तु है, तो बात करते हैं वानेजी का वानेजी का मुल आधार क्या है? हिसाब व रोजगार से सम्बंधेत यानि कि हिसाब व रोजगार में फाइदेमंद का आसार के रूप में इस सब्जक्ट को जाना जाता है इस विसाय को पढ़ने के बाद आप असानी से किसी भी व्यवसाय कंपनी, वा दुकान के बैलनसेट, वा बजज़ार के उतार चथाओ को समझ सकते हैं ठैक है? अगर बात करें के इसमें कौन-कौन से पेपर आते हैं तो समसे परला पेपर आता है एकाउट अन्सी का एकाउंटेंसी में क्या होता है तो इसके अंतरगात आपको एकाउंट से संबंधित हिसाब किताब सिखाया जाता है जैसे बिजनेस एकाउंट में पैसा चाना करना और निकालना इत्यारी दूसरा पेपर क्या होता है economics economics में क्या होता है इसके अंतर्यात्त आपको भारत के economics जने जानकारी धी जाती है अगां nosotros गरूक में और आता है भीजनेस लिए टेख इस अम्रहें बिजनेस के बारे बढ़ा जाता है कि कैसे क्याकती बिजनेस कि जाती है आप विजनेस को कैसे कर कर सकते हैं या बिजनेस से संस्वाज़़ काते हैं क्या क्या जड़र्द Diesel पर कि परकार के गनना के बारे में टिक कर आये जाता है ठीन है और इंगे रुप में deeply ने तक्ट बताएं इंग्लिस क्या है काफी इंपोर्टेंट पेपर है ठीक है तो यह हो गया कमर्स की बाद अब बात करते हैं कि यदि आप दस्वी के बाद साइंस लेना चाहते हैं तो फिर क्यों लेना चाहते हैं और यह जो साइंस पेपर हैं वैसे भी मैक्सिमम स्टूडेंट पसंद करते हैं जो पढ़ने में का फिंट्रेलिजेंट होते हैं वो साइंस लेना पसंद करते हैं लेकिन मैं आपको बता दू कि आप साइंस लेना चाहते हैं तो आप किसके सक्टर में जा सकते हैं तो देखें दसवी के बाद यदि आप साइंस लेना चाहते हैं तो आप दो छेतर मे जा सकते हैं पहला छेतर तो हो गया मेडिकल और दूसरा हो गया नन मेडिकल यदि आप मेडिकल के छेतर में जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बायलोजी को में विसे के रुप में लेना पड़ेगा और यदि नन मेडिकल के छेतर में जाना चाहते हैं यान इंजिनियरि गति के बारे में स्टड़ी कराई जाती हैं दूसरा Patra करकार के रसाइनिक पतार्थ की प्रकिरती करपनी करौकार्बनिक पतारथ हो के बारे में जनकारी मिलती हैं तीसरा प्यलदाए आपका जीव विविग्यान तो इसके इंतरकत विवन प्रकार के जीव जन्तु वातवरन और इनके संबंधित जितने भी चीजें होती उनसे भी के वारे में स्टड़ी कराई जाती है फॉर्थ पेपर आप गनीत के रूप में ले सकते हैं गनीत क्या है तो इसके इंतरकत आपको गरना के बारे में बताया जाएगा fourth paper के रुप़े आप computer science ले सकते हैं computer science काफी बढ़िया paper है ठीक है यदि आप computer science लेते हैं तो इसके इंतर कताब को computer से संबदित विविन प्रकार की जानकारी दी जाएगी ठीक है जैसे software के बारे में hardware के बारे में या फिर आपको application developing के बारे में बताया जाएगा ठीक है और भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं इंटरनेट से समद्धित हो सारे चीज़ें का स्टड़ी कराया जाएगा तो यह भी काफी अच्छा सब्जक्ट है छटा पेपर कुर्प में अपले सकते हैं बायो टेक्नोलोजी देंगे बायो टेक्नोलोजी के अंतर को जो के आठ्स कमड़ साइंस यह तीनों मैं से कोई ना ले तो आपके लिए एक और सेक्टर है जिसे हम डिपलोमा कोर्स कहते हैं यदि आपको कोई भी को कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं इन सभी में आपको जेनरल कटेगरी के अपक्छा ज्यादा प्रत्मिक दे जाएगी अब देखिए डिप्लोमा में आपको दो चीज कर सकते हैं पॉले टेक्निक क्या है कि तस्वी के बाद यदि आपको डिप्लोमा करना चाहते हैं तो पॉले टेक् क्प्लीट कर लेने के बाद आपको विविन परकार के जो गुर्मेंट या फिर प्राइवेट सेक्टर्स होते हैं उसमें अच्छे वेतन के साथ आपके न्युक्ति हो सकती है क्योंकि वहां पर पॉलीटेक्टिक वालों को प्राथ मिक्ता देज जाती है पॉलीटेक्टिक में आप विवन परकार के गॉर्स कर सकते हैं जैसे फैसन डिसाइनिंग हो गया कंप्यूटर हर्ट वेर अटो मॉपाइल एलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंग या मेकनिकल इंजिनिय इत्यादी ठीक है और पॉलीटेक्टिक करने के बाद आप डारेक्ट जॉब ले सकते हैं या फिर आप आगे बैचलर डेगरी की भी तयार कर सकते हैं और यहादि करना चाहते हैं तो इससे हो सकता है कि आपको अलग-अलग सेक्टर में जोब आसानी से मिल जाएंगे एटिय जब होता है वह असानी से मिल जाएगा और जो जेनरल लोग होते हैं उनसे ज्यादा प्राथमिकताब को दी जाएगी और आपकी सेलरी भी काफी अच्छी खासी होगी और अगर कभर्रमेंट की बात करें तो रेलवेव में खास करके आईटिय वालों के लिए काफी अच्छा म करके पाथ सेक्टर आपको बताया कि दस्मीं के बाद आप रहा है तक जतने भी बोड़ का पास किएंग इस वीडियो को सेर कर दे जाथा कि सभी इस वीडियो को देख करके अपना जाग कास कि उसको चुन पाएं मिलता है यह वीडियो में तब टक के लिए धन्यवाद है